हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं English with Ranjan sir YouTube channel. और डियर आज हम आपके लिए लेकर आए सबसे बड़े प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। तो डियर अगर आप Passive Voice बनाने की बात करें, Passive Voice चैप्टर्स की बात करें डियर, तो शुरू होता है आपका प्रॉब्लम कि कितने सारे स्ट्रक्चर्स मैं याद करूं। तो डियर आज मैं सिर्फ एक हेल्पिंग वर्ब से पूरे Passive Voice आपको आसानी से बताने वाला हूं। सिर्फ एक हेल्पिंग वर्ब से, मतलब पूरा का पूरा जो खेल है डियर, अगर हम Passive Voice की बात करें तो सिर्फ एक ही हेल्पिंग वर्ब पे डिपेंड करता है। लेकिन आप यूज करते हैं, आप स्ट्रक्चर्स याद करते हैं, लेकिन आज मैं बोलूंगा आप टेंस के एटलीस्ट टेंस के जब हम Passive Voice बनाएंगे, you don't need to remember all the structures of passive voice. Just go through this videos and then आपको पता चलेगा कि यार क्या ट्रिक है। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। तो देखिए, मैं आपकी सुविधा के लिए मैंने इधर पूरे आपको Passive Voice activoice के सेंटेंसेस मैंने लिख रखे, सॉरी स्ट्रक्चर्स लिख रखे सारे एक्टिव वॉइस के, present indefinite, present continuous, present perfect, past indefinite, past continuous, past perfect and future indefinite and future perfect. तो ये सारे I hope ये आना चाहिए, क्योंकि whatever I am going to teach you तो उसके पहले ये आना चाहिए, then that will run, तभी वो काम करेगा। ओके डियर, तो आते कि हम Passive Voice बनाते तो सबको क्या करते कि एक छोटा सा हम देख ले जरा। अगर हमारा एक्टिव वॉइस दे दिया जाए, अगर हम एक्टिव वॉइस की बात करें डियर, तो हमारे पास होता है सब्जेक्ट, then हम क्या यूज करते वर्ब, then हमारे पास होना चाहिए एक ऑब्जेक्ट। ये हमारे पास एक्टिव वॉइस का स्ट्रक्चर होता है। अब हम करेंगे इसको Passive Voice, कैसे कन्वर्ट करेंगे? जस्ट Passive Voice. हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट लाएंगे और ये यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब आता है, और यही हेल्पिंग वर्ब मैं आपको बताने वाले एक सिंपल सा ट्रिक कि कैसे इस हेल्पिंग वर्ब को लगाना है। तो एक सेंटेंस और एक जो मैं अभी सेंटेंस बोलने जा रहा हूं, just keep it in your mind और फिर आप आगे चलेंगे। क्या मैं बोलने जा रहा हूं ध्यान से सुनेंगे। Passive Voice में मतलब टेंस के Passive Voice में एक एक्स्ट्रा हेल्पिंग वर्ब लगता है। I hope आपने साथ साथ बोला भी होगा कि Passive Voice में एक हेल्पिंग वर्ब एक्स्ट्रा लगता है। अगर एक दे दिया जाए तो एक हमें एक्स्ट्रा हेल्पिंग वर्ब लगाना है। बस वही मैं आपको थोड़े से छोटे से वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। डियर अब हेल्पिंग वर्ब लिख दिया, then जो भी मेन वर्ब होगा just you have to put MV3। क्या करना है वहां पे आपको MV3 put करना है। और आप जानते होंगे एज यूजुअल यहां पे बाई और कुछ और भी प्रेपोजिशन यूज करते हैं। Then हम क्या लिखते हैं, इस सब्जेक्ट को एजेंट के रूप में लिख देते हैं। तो ये कॉमन सा स्ट्रक्चर से सबको हमें पता है, बट हम बताने वाले ये जो इतने सारे हेल्पिंग वर्ब हम याद करते हैं, you don't need to remember them. याद नहीं करना है। क्या करना है कि जब हम Passive Voice की बात करेंगे, जब हम Passive Voice की बात करेंगे सिर्फ एक हेल्पिंग वर्ब यूज होता है, that is B. जितने यहाँ टेंस लिखे हैं 8 टेंसेज नॉर्मली हम चेंज करते हैं, तो आठों के Passive Voice सिर्फ बी से बनता है। I hope आप बनाते होंगे, बट कभी आपने कॉन्सेप्ट जानने की कोशिश नहीं करी कि यार कैसे यूज होगा। चलिए अब हम आपको बताना शुरू करते हैं कि कैसे हम यूज करेंगे। तो सबसे पहले हम जाने से पहले चेंज करें इसका 5 फॉर्म में इसका लिख दूं, सॉरी V1, चलिए यहां पे V5 लिख देता हूं, फिर V2, फिर V3 और फिर V4। अब B का हमें बताते चलेंगे कि V1 क्या होता है। अगर B के V1 की बात करें डियर तो यहां पे आएगा R, और अगर V5 की बात करेंगे तो ये आएगा इज और आएगा M। बस इतना आपको याद करना है। एंड I hope ये बहुतों को आता भी होगा कि B का पांचों फॉर्म क्या क्या होता है। V2 की बात करें, ये आता है आपका वाज और वर, वाज वर हो गया। अगर हम V3 की बात करें डियर तो ये होता है बिन, और अगर हम V4 की बात करें तो ये होता है बी। तो डियर बस एक हेल्पिंग वर्ब आपको पूरा Passive Voice टेंस का बता देगा। देखिए जरा हम बनाने चलते हैं, क्या करते हैं, सबसे नंबर 1 स्ट्रक्चर लेते हैं dear, subject V1 V5 plus object. हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट लगाएंगे। अब हमें क्या चाहिए, अब सबसे पहले ये देखेंगे वर्ब की फर्स्ट और फिफ्थ फॉर्म चाहिए। जस्ट आपको वहां पे जो हम बोल रहे थे एक सेंटेंस एक्स्ट्रा हेल्पिंग वर्ब लगता है, जस्ट बी का वही रूप लिखे जो यहां पे लिखा है। V1 चाहिए और V5 चाहिए। अब देखें जरा बी का V1 form क्या है, आर, V5 form क्या है, इज और एम। Then हमने बोला कि उसके बाद हमें मेन वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज करनी होती है, V3। Just आप V3 use कर दे, then by plus agent. मतलब एक्स्ट्रा आपको Passive Voice के स्ट्रक्चर्स याद करने नहीं है। आते दूसरा, जरा फटाफट मैं करता हूं इसको, कैसे करेंगे हम। ऑब्जेक्ट क्या चाहिए, एम is are लिखा हुआ है, हमने लिख दिया एम is are. तो हमारा पहला सेंटेंस आप याद कीजिए, मैंने बोला एक्स्ट्रा हेल्पिंग वर्ब लगाना है। अब एम is are लगाए और एम is are के बाद क्या चाहिए हमें, V4 चाहिए। लेकिन अब किसका हम V4 लिखेंगे, बी का। तो बी का V4 क्या है, बीइंग। Then हमारा MV3 आएगा, then by plus agent आएगा। आते नंबर थर्ड पे डियर। नंबर थर्ड हमारा subject has have plus V3 plus object. लिखे हम सब्जेक्ट, सॉरी हम करेंगे पैसिव तो आएगा ऑब्जेक्ट। Then क्या करने वाले हम, हैज have लिख देंगे। कौन सा फॉर्म चाहिए, वर्ब की थर्ड फॉर्म। कहां लिखेंगे, ये वाला वर्ब की थर्ड फॉर्म बन के आएगा। तो बी की थर्ड फॉर्म क्या होती है, बिन। और फिर हमें पता है कि हमें किसका फॉर्म यूज करना है, MV3 plus by plus agent.
I hope ये स्ट्रक्चर्स आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, तो बस मैंने 3 ही करके आपको बताया और बचे आपके 5। जस्ट आप कमेंट में करके हमें बताएंगे कि हाँ सर हमें इसको करने आ गया, जरूरत नहीं है मुझे पूरे बताने की। थोड़ा सा मैं आपको कॉन्सेप्ट दे दूं, क्या चाहिए हमें, V2, object पहले आ जाएगा और V2 की जगह पे क्या करना आपको, वाज वर की V2 form लिखनी है, वाज वर आ जाएगा। अब यहां से जैसे बी का हमने वाज वर लिखा, फिर इसको V3 में चेंज कर दीजिए, बाकी चेंज। I hope ये कॉन्सेप्ट आपको पूरे टेंस के Passive Voice बनाने में मदद करेगा। याद नहीं करना इसको, रट्टा नहीं लगाना है, जस्ट आपको बी के फॉर्म उसी रूप में यूज करने जो यहाँ पे ये फॉर्म दे रखे हैं। ध्यान से देखेंगे बस, जो फॉर्म आपको चाहिए ना, यहाँ पे आप V3 का वो बी वाला फॉर्म रखिए। अगर हमको कोई बोले कि सर इसका बना के दिखाइए, चलिए एक और मैं बता देता हूं आपके लिए। क्या करेंगे हम, ऑब्जेक्ट लाएंगे, फिर क्या आएगा, शैल will. अगर आप वीडियो देखें तो आप साथ साथ बोलते चले कि आगे आने वाला क्या है जो मैं लिखूं आपको। फिर क्या लिखा हुआ, हैव लिख दिया हमने यहां तक। अब क्या चाहिए डियर, वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब हमें वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं जाना है अभी, पहले जाना है हमें बी की थर्ड फॉर्म पे। तो बी की थर्ड फॉर्म क्या होती है, बीन, और फिर हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लिख देंगे as usual, plus by plus agent. तो बचे डियर हमने 4 आपको कंप्लीट करके दिखाए, बचे 4 आप कमेंट करके चारों के पैसिव स्ट्रक्चर्स आप लिख के दिखाएंगे, then मैं सेटिस्फाइड हो पाऊंगा कि हाँ ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया है। चलिए मिलेंगे हम एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।